हमारे चैप्टर का नाम है Dissolution ऑफ Firm। अब Dissolution ऑफ Firm चैप्टर के अंदर जब इसकी स्टार्टिंग होती है तो सबसे पहले हम Dissolution वर्ड को पकड़ते हैं। Dissolution वर्ड का मतलब बेसिकली होता है कुछ अंत हो जाना। तो यहाँ से दो छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स जन्म लेते हैं कि एक होता है Dissolution ऑफ Firm और एक होता है Dissolution ऑफ पार्टनरशिप। क्योंकि आमतौर पे बच्चे को ऐसा लगता है कि ये दोनों बातें तो एक ही हैं, कि अगर हम कह रहे हैं Dissolution ऑफ Firm या अगर हम कह रहे हैं Dissolution ऑफ पार्टनरशिप तो एक ही बात है, है ना। तो क्या ये एक ही बात होंगी? ये दोनों एक ही बात नहीं होती, बहुत बड़ा फर्क होता है। फर्क ये होता है कि जब हम कहते हैं Dissolution ऑफ Firm या Dissolution ऑफ पार्टनरशिप Firm, तो इसका मतलब ये है कि बिजनेस बंद हो चुका है, यानी कि जो भी पार्टनर्स थे उन पार्टनर्स के बीच में जो भी एग्रीमेंट था और जो भी बिजनेस हो रहा था वो बिजनेस अब क्या हो चुका है, बंद हो चुका है। लेकिन जब हम कहते हैं Dissolution ऑफ पार्टनरशिप तो इसका मतलब है कि सिर्फ कुछ चेंज हुआ है पार्टनर्स के बीच में या पार्टनर्स के एग्रीमेंट में कोई परिवर्तन हुआ है, जिसमें हो सकता है एडमिशन ऑफ पार्टनर हो, यानी कि कोई नया पार्टनर एडमिट हुआ हो तो उसको आप कहते हो रिकॉन्स्टिट्यूशन होना, या हो सकता है कोई पार्टनर हमें छोड़ के चला गया हो यानी कि रिटायर कर गया हो तो उसको आप कहते हो कि पार्टनरशिप में परिवर्तन हुआ है, या मान लेते हैं पार्टनर्स ने अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को बदल लिया तो आप कह सकते हो कि रिकॉन्स्टिट्यूशन हो रहा है। यानी कि जब Dissolution ऑफ हम पार्टनरशिप कहते हैं तो उसमें यह ध्यान रखना है कि पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट में कुछ परिवर्तन हो रहा है, लेकिन वहाँ पर बिजनेस नहीं बंद हो रहा, बिजनेस जो है वो अभी भी क्या है, कंटिन्यू कर रहा है, यानी कि बिजनेस तो अभी भी चल रहा है। तो ये सबसे बड़ा मेन फर्क है। तो अब हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं वो कौन सा चैप्टर है, Dissolution ऑफ Firm। यानी कि हमारे इस चैप्टर के अंदर हम क्या पढ़ते हैं, बिजनेस क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो ये क्लियर हो गया पहले पॉइंट। अब मुद्दा यह आता है कि आखिर बिजनेस जब बंद हो रहा है या जो हमारा चैप्टर है Dissolution ऑफ Firm, वो कैसे कैसे हो सकता है, यानी कि इसके क्या-क्या तरीके होते हैं Dissolution ऑफ Firm के करने के। तो इस पर भी एक रोशनी डाल लेते हैं। तो Dissolution ऑफ Firm के होने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे एक मैं ले लेता हूँ म्यूचुअल एग्रीमेंट। म्यूचुअल एग्रीमेंट का मतलब हो गया कि तीन पार्टनर से तीनों ने सोचा कि चलो भाई बहुत हमने मेहनत कर ली, बहुत बिजनेस चला लिया, अब हम सब जने एग्री कर रहे हैं कि हम इस बिजनेस को क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। तो ये एक तरीका हो गया जिसको बोल देते हैं म्यूचुअल एग्रीमेंट। तो बिजनेस को बंद करा जा सकता है, यानी कि बिजनेस डिसॉल्व हो सकता है या फर्म डिसॉल्व हो सकती है बाय म्यूचुअल एग्रीमेंट। इसके अलावा हो सकता है कि फर्म म्यूचुअली एग्रीमेंट की तरह ना डिसॉल्व हो, लेकिन कंपलसरी एग्रीमेंट या सॉरी कंपलसरी Dissolution इस फर्म का हो सकता है।
अब कंपलसरी Dissolution का क्या मतलब होता है? कंपलसरी Dissolution का मतलब ये होता है कि मान लेते हैं एक फर्म है जिसमें दो पार्टनर्स हैं, ए और बी, और मान लो कि इन ए और बी दो पार्टनर्स में से एक पार्टनर, ए पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गया। इंसॉल्वेंट का मतलब आप समझते हो कि क्या होता है? बैंकरप्ट हो गया सिंपल भाषा में, यानी कि a person who is unable to pay his debt. तो एक व्यक्ति जो है, एक पार्टनर क्या हो गया, इंसॉल्वेंट हो गया। तो अब कानून ये कहता है कि अगर ये पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गया है तो अब टेक्निकली ये किसी भी आर्टिफिशियल बॉडी का पात्र बनने के योग्य नहीं है, क्योंकि ये तो अपनी डेट्स को पे ही नहीं कर सकता। और पार्टनरशिप फर्म में आदमी वही होना चाहिए पार्टनर जो अनलिमिटेड लायबिलिटी ले सके, और ये तो कह देगा मैं तो इंसॉल्वेंट हूं, तो ये तो कल को फ्रॉड कर देगा और बैंक वालों को कह देगा कि जी मैं तो इंसॉल्वेंट हूं। तो ऐसे व्यक्ति को कानून रोक देता है कि तुम पार्टनर नहीं रह सकते अब। तो अगर ये पार्टनर अब नहीं रह सकता तो अब इसका मतलब फर्म में सिर्फ कितने पार्टनर बच गए? एक पार्टनर बच गया। तो एक पार्टनर को हम पार्टनरशिप फर्म वैसे भी नहीं कह सकते, क्योंकि अगर एक ही आदमी काम कर रहा है तो ये तो क्या बन जाएगी, सोल प्रोप्राइटरशिप बन जाएगी। तो अब इस कहानी में क्या आप ये समझ पा रहे हो कि ये बिजनेस जो है ये ऑटोमेटिकली या ये पार्टनरशिप फर्म ऑटोमेटिकली ही क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। तो इसको हम कह सकते हैं कंपलसरी Dissolution, यानी कि चाहे आप चाहो या ना चाहो ऐसे हालातों में आपका बिजनेस जो है वो बंद कर देगा, यानी कि बंद हो जाएगा, कंपलसरी Dissolution हो जाएगा। या इसी तरह मान लो दोनों ही पार्टनर्स इंसॉल्वेंट हो जाते तो फिर तो कुछ कहना ही नहीं है, फिर तो ऑटोमेटिकली ये फर्म क्या हो जाती, डिसॉल्व हो जाती। तो कई बार फर्म कंपलसरीली भी डिसॉल्व हो जाती है। इसके अलावा डिसॉल्व होने के या फर्म को डिसॉल्व करने के तरीकों में एक होता है बाय नोटिस। तो जब पार्टनरशिप एट विल होती है, यानी कि दो लोग या तीन लोग आपस में अच्छा इच्छा अनुसार बिजनेस कर रहे होते हैं, तो कई बार नोटिस देकर भी फर्म को डिसॉल्व किया जा सकता है। यानी कि कोई पार्टनर ये नोटिस दे सकता है और कह सकता है कि भाई देखो मैं इस फर्म को अब बंद करना चाहता हूं। तो दूसरा पार्टनर अगर मान जाता है और नहीं भी मानता तब भी अगर वो छोड़ के वैसे भी चला गया नोटिस देकर, तो अब अकेली फर्म में एक ही पार्टनर रह जाएगा। एक तो कह रहा है कि बिजनेस को बंद कर देते हैं, मैंने नोटिस दे दिया है, तो इस केस में भी फर्म क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी, क्योंकि अकेला पार्टनर तो कुछ कर नहीं सकता और एक पार्टनर ने नोटिस दे दिया कि मुझे तो काम नहीं करना, let's wind up the business. तो ये भी एक तरीका हो सकता है फर्म को डिसॉल्व करने का जिसका नाम है बाय नोटिस। तो ये भी एक मोड हो गया फर्म के Dissolution का। इसके अलावा कभी-कभी कोई इवेंट हैपन हो जाता है वो इवेंट कुछ भी हो सकता है जिसके होने पर फर्म डिसॉल्व हो जाती है। ध्यान रखना, इवेंट कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम एग्जाम्पल के लिए एक दो लिख लेते हैं कि क्या इवेंट हो गया। जैसे मान लो किसी पार्टनर की डेथ हो गई, तो आमतौर पे डेथ को माना जाता है कि भाई ये एक बड़ा इवेंट है किसी भी पार्टनरशिप फर्म के लिए, और अगर किसी फर्म में इत्तेफाक से दो ही पार्टनर थे और एक की डेथ हो गई तो फिर तो क्या होगा, एक ही बचेगा, तो ऑटोमेटिकली वो फर्म क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी। या मान लेते हैं कि कोई पार्टनर जो है वो पागल हो गया, मतलब ऐसा कोई भी इवेंट हो सकता है जिसके होने पर हमारी फर्म क्या हो जाए, डिसॉल्व हो जाए। तो इसकी कोई लिस्ट एग्जॉस्टिव नहीं है कि मैंने बोला ये पांच बातें रट लो वही हो सकते हैं, इवेंट कुछ भी हो सकता है, वो पहले से डिसाइडेड भी हो सकता है और क्या पता पहले से डिसाइडेड ना हो, लेकिन किसी भी एक इवेंट के होने पर हो सकता है फर्म डिसॉल्व हो जाए। और पांचवा तरीका जो होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के अंदर, वो होता है बाय कोर्ट। कई बार कोर्ट को लगता है कि भाई ये फर्म डिसॉल्व हो ही जानी चाहिए या इस फर्म को बंद कर ही देना चाहिए, तो कोर्ट एक ऑर्डर देता है और कोर्ट उस ऑर्डर में कह देता है कि आपको अपनी पार्टनरशिप फर्म क्या करनी है, बंद करनी है, यानी कि आपको अपने फर्म को डिसॉल्व करना है। तो इसका कोई एग्जाम्पल दे सकते हो कि फर्म के पास कोर्ट की तरफ से ऐसा नोटिस क्यों आएगा या कब आ सकता है? हाँ बिल्कुल, अगर मान लो कोई इलीगल गतिविधि में कोई पार्टनर ज्यादा इन्वॉल्व हो रहा है, या मान लो कोई पार्टनर अनसाउंड माइंड का हो गया और कोर्ट को ऐसा लग रहा है कि अब इस फर्म को बंद कर देना चाहिए, या इसके अलावा क्रिमिनल पार्टनर, मतलब वो इलीगल एक्टिविटी ही हो गई वैसे तो खैर, लेकिन यानी कि मान लो कोई पार्टनर ऐसा है जो डिस्क्वालीफाइड बाय लॉ है या जिसने कोई ऐसी गतिविधि कर दी जो कानून के खिलाफ है, तो कोर्ट उस पार्टनरशिप फर्म को ऑर्डर दे सकता है कि इसको हम डिसॉल्व कर सकते हैं। तो इसमें बेसिकली दो तीन पॉइंट्स और हो सकते हैं, या फिर किसी पार्टनरशिप फर्म में लगातार लॉसेस चले आ रहे हैं तो हो सकता है कोर्ट को लगता है कि अब इस बिजनेस को हम वाइंड अप ही करवा देते हैं। तो कोर्ट, जो भी कोर्ट को लगता है, तो इसमें हमें ऐसा नहीं सोचना कि कोर्ट क्यों करेगा, क्योंकि कोर्ट की मर्जी है, उसको जब लगेगा कि किसी फर्म को बंद करना है तो वो बंद कर सकता है, कुछ भी कारण हो सकता है। तो कोर्ट ऑल्सो मे डिसाइड कि किसी किसी फर्म को हमको डिसॉल्व करना है। ठीक है, तो पहले बेसिक इंट्रो सबको क्लियर हो गया, याद आ गया। चलो अब हमारे चैप्टर में थ्योरी तो अगर पूछेगा तो उसमें एक ही सेक्शन है जो आपको याद रखना है और जो हमसे पूछ सकता है, कौन सा बताओ सबसे इंपॉर्टेंट?
सेक्शन 48, तो इसका एक तो आप नाम भी याद रखना, यानी कि 48 नंबर आपको रटा हुआ होना चाहिए। और ये सेक्शन कौन से कानून में दे रखा है? Of the Indian partnership act 1932। तो ये आपको पूरा याद होना चाहिए। अब ये सेक्शन बेसिकली थ्योरेटिकली क्या हमें कहता है, बस वो बात हमें पता होनी चाहिए। ये सेक्शन हमको मेनली तो ये बताता है कि जब कोई फर्म डिसॉल्व हो जाती है, यानी कि कोई बिजनेस बंद हो जाता है, तो अब उसके फिर एसेट्स को बेचा जाएगा, क्योंकि बहुत सारे क्रेडिटर्स, बहुत सारे लोग होंगे जो अपना अपना पैसा मांगने आएंगे। तो मान लेते हैं कि कोई बिजनेस बंद हो गया और अब तो लोग बाहर लाइन लगा के खड़े हैं, भाई हमें भी पैसे दो, हमें भी पैसे दो, हमें भी पैसे दो, हमें भी पैसे लेने हैं फर्म से। फर्म कह रही है भाई एक एक करके आओ, एक एक करके आओ। तो अब पॉइंट ये है कि लाइन में सबसे आगे खड़ा कौन होगा, पैसे सबसे पहले मिलेंगे किसको, नहीं तो ऐसे तो लड़ाई हो जाएगी, क्योंकि ये फर्म तो बंद हो गई, बिजनेस तो बंद हो गया, तो बहुत सारे लोगों का यहां पर पैसा अभी हो सकता है कि उन्हें लेना हो। तो फर्म कह रही है एक एक करके आओ, लाइन में लगकर आओ, लेकिन लाइन में सबसे आगे मैं लगूंगा कि क्षितिज भाई लगेंगे कि कौन लगेगा, ये कैसे डिसाइड होगा? तो बताओ क्षितिज भाई, कौन डिसाइड करता है? सेक्शन 48 डिसाइड करता है। तो इसीलिए सेक्शन इंपॉर्टेंट है। तो ये सेक्शन क्या कहता है कि सबसे पहले, सबसे पहले आपको अगर कोई भी एसेट बेचने के लिए खर्चे करने पड़ रहे हैं, यानी जिन्हें हम कहते हैं रियलाइजेशन एक्सपेंसेस, जो आप चैप्टर में आगे भी पढ़ोगे, सबसे पहले इन्हें पे करा जाएगा। क्योंकि भाई एसेट बेचने के लिए अगर आपको कोई खर्चा करना है तो that is mandatory ना। कोर्ट कहता है कि भाई सबसे पहले तो एसेट को बेचो, और एसेट को बेचने के लिए if you need to pay some expenses, तो सबसे पहले तो इनको पे करना चाहिए हमको। अब बेच बाच के जो भी पैसे बचे हमारे पास, उन पैसों से सबसे पहले किसको पे करते हैं? आउटसाइड लाइबिलिटीज को। आउटसाइड लाइबिलिटीज होते हैं जैसे क्रेडिटर्स हो गए, बैंक ओवरड्राफ्ट हो गए, बिल्स पेबल वाले हो गए, या कोई भी मतलब जो आउटसाइड लाइबिलिटी आप समझ सकते हो वो सब चीजें हो गई। फिर आउटसाइड लाइबिलिटियों को पे करने के बाद हम किसको पे करते हैं? पार्टनर के लोन के पैसे को चुकता करते हैं। यानी कि पार्टनर से अगर हमने कोई लोन ले रखा है तो फिर हम उस पार्टनर के लोन को कहते हैं चलो अब तुम्हें हम पैसे दे देते हैं, तो फिर हम पार्टनर के लोन को पैसा दे देंगे। फिर पार्टनर के लोन को पैसा चुकता करने के बाद पार्टनर्स के जो पूंजी लगी हुई है, यानी कि पार्टनर्स का अगर कैपिटल का कोई बैलेंस है जो हमें उनको पे करना है तो फिर हम वो पे कर देंगे। फिर वो भी पे करने के बाद अगर इन केस कुछ बच गया कुछ बच गया तो वो बट जाएगा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, तो वो पार्टनर्स को प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में मिल जाता है। हालांकि बचता कम है आमतौर पे, ऊपर तक जाते जाते पैसे कम पड़ जाते हैं, क्योंकि जब भी बिजनेस कोई बंद होता है तो एसेट्स जब बेचे जाते हैं बाजार में तो वो कभी भी अपने पूरे दाम पर बिक नहीं पाते, है ना। जैसे अगर आप इसको प्रैक्टिकली सोचो, आपको अगर इमीडिएटली घर शिफ्ट करना है और यूएस जाना है सब छोड़ छाड़ के, और आप सोचो चलो हम सारे अपने घर का सामान बेच देते हैं, तो क्या वो एक्चुअल अच्छे दामों पर बेच पाओगे आप? नहीं बेच पाओगे, क्योंकि जब आप जल्दी जल्दी में सब चीजें बेचने का सोचते हो हमेशा, तो चीजें हमेशा सस्ते में ही बिक पाती हैं। तो आमतौर पे प्रैक्टिकली जब फर्म्स डिसॉल्व होते हैं और वो अपने एसेट्स को बेचते हैं बाजार के अंदर, तो अमूमन नुकसान ही होता है, तो इसीलिए पैसे जो हैं वो थोड़ा कम ही पड़ जाते हैं। लेकिन खैर हमें तो सवाल के हिसाब से जो कहेगा वो कर देंगे। तो सेक्शन 48 क्लियर हो गया कि मेनली ये सेक्शन क्या कहता है हमको, कि अगर हमारे पास पैसे आ रहे हैं तो वो पैसे हम सबसे पहले किस किस को देंगे और किस ऑर्डर में पे करेंगे। तो ये ऑर्डर हमको थोड़ा सा याद रखना है। अब इसमें ट्रिकी क्वेश्चन जो हो सकता है उस पर डिस्कस कर लेता हूं। आउटसाइड लायबिलिटीज के अंदर तो बहुत सारे लोग हो सकते हैं, क्रेडिटर भी हो सकता है, आउटसाइड लायबिलिटी के अंदर बिल्स पेबल वाला भी हो सकता है, आउटसाइड लायबिलिटी के अंदर बैंक ओवरड्राफ्ट वाला भी हो सकता है, है ना, और भी हो सकते हैं। तो आपको नहीं लगता कि इन तीनों में भी लड़ाई सी हो जाएगी, ये कहेगा मैं आगे, ये कहेगा मैं आगे, ये कहेगा मैं आगे, ये भी तो हो सकता है। भाई कानून ने तो कह दिया आउटसाइड लायबिलिटी, लेकिन क्रेडिटर कह रहा है बिल्स पेबल वाले से तू पीछे लग, बैंक वाले से कह रहा है तू और पीछे लग, तो ये भी तो आपस में लड़ सकते हैं, मतलब ऐसा भी तो कुछ एक सिनेरियो बन सकता है। तो आउटसाइड लायबिलिटी में अगर सवाल ज्यादा ट्रिकी दे हमें फंसाने के लिए, तो इसमें हम पहले किसको लाइन में आगे लगाते हैं, कौन बच्चा बताएगा? नहीं, क्रेडिटर को आगे नहीं लगाते हैं, हम आगे लगाते हैं अगर कोई सिक्योर्ड है तो उसको, और उसके पीछे लाइन में कौन लगता है, अगर कोई अनसिक्योर्ड है तो उसको। यानी कि हैं तो दोनों आउटसाइड लायबिलिटी ही, लेकिन एक आउटसाइड लायबिलिटी मैं कह रहा हूं सिक्योर्ड है और दूसरी को मैं कह रहा हूं अनसिक्योर्ड है, तो दोनों में फर्क क्या होता है? अब एक व्यक्ति ऐसा है जिसने यह कहा कि भाई देखो, मैं आपके फर्नीचर के अगेंस्ट, यानी कि इस फर्नीचर पर मैं अपना प्लेज लगा रहा हूं या मैं इस पर अपना लियन लगा रहा हूं, यानी कि इसको आप एक तरह से समझ लो कि मैं अपने पास गिरवी रखवा रहा हूं, अगर आप भाग गए, आपकी कंपनी बंद हो गई, आपका बिजनेस बंद हो गया, तो इस फर्नीचर पर मेरा अधिकार होगा। तो ऐसे व्यक्ति को, ऐसे क्रेडिटर को हम कौन सा क्रेडिटर या कौन सी आउटसाइड लायबिलिटी कह सकते हैं? सिक्योर्ड वाली, क्योंकि इसके पास एक सिक्योरिटी है, मान लो फर्नीचर की। लेकिन कुछ होते हैं अनसिक्योर्ड, इन्होंने तो कह दिया ठीक है ले लेंगे पैसे, सिक्योरिटी इन्होंने कोई रखी नहीं अपने पास, इन्होंने सोचा भाई बड़ी कंपनी है, काम अच्छा है, बंद तो होगी नहीं कभी, तो इनके पास कोई सिक्योरिटी नहीं है। तो जब ये दोनों जने लाइन में लगेंगे तो कौन आगे लगेगा? सिक्योर्ड वाला। सिक्योर्ड वाला ये बोलेगा कि भाई देखो मेरे पास अधिकार भी हैं, मैं तो पहले से ही फर्नीचर पर अधिकार जमा के बैठा था, तुम पीछे आओ, तुम तो अनसिक्योर्ड हो। तो आउटसाइड लायबिलिटीज में भी अगर कभी ऑर्डर करने को बोल दे सवाल वाला ट्रिकी क्वेश्चन में, तो आप उसमें पहले किसको आगे लाइन में लगाओगे? सिक्योर्ड वाले को, यानी कि पहले पैसे किसको दिए जाएंगे? सिक्योर्ड वाले को, और फिर उसमें दूसरे पैसे किसको दिए जाएंगे? अनसिक्योर्ड वाले को। तो ये बहुत ही ज्यादा हॉट क्वेश्चन है जो अगर आएगा तो आपको पता होना चाहिए, अदरवाइज किताब के अनुसार सेक्शन 48 में बस आपको ये ऑर्डर पता होना चाहिए जो मैंने ऊपर लिखा मैंने। तो क्लियर हो गया सेक्शन 48। फिर इसी में एक दूसरा सेक्शन भी आ जाता है सेक्शन 49, जो थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है लेकिन वो भी आपको पता होना चाहिए। सेक्शन 49 जो है वो दो चीजों पर फोकस करता है, वो दो बातें लिखता है। एक टर्मिनोलॉजी होती है उसकी प्राइवेट डेट और एक टर्मिनोलॉजी होती है उसकी फर्म्स डेट। तो प्राइवेट डेट और फर्म्स डेट का पहले मीनिंग बता देता हूं। प्राइवेट डेट का मतलब तो होता है कि पार्टनर का अपना कोई पर्सनल डेट। भाई मान लो मैं पार्टनर हूं तो मुझे अपने घर का बिजली का बिल पे करना है, मुझे अपने घर का गैस का बिल पे करना है, मुझे अपने घर का कुछ भी बिल पे करना है, तो वो मेरे लिए मेरा पर्सनल डेट है, उससे बिजनेस का कोई लेना देना नहीं है। लेकिन फर्म्स डेट किसे कहते हैं कि मैं जिस पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर हूं तो उस पार्टनरशिप फर्म के भी कुछ डेट्स होंगे, उसने बैंक से लोन ले रखा होगा, उसको किसी क्रेडिटर को पे करना होगा, तो इसको बोल देते हैं फर्म्स डेट। तो अब यहां पर पॉइंट यह आता है कि हमारे पास कुछ प्रॉपर्टी तो फर्म की होती है, मान लो ये फर्म है हमारी पार्टनरशिप फर्म, इस फर्म के पास भी कुछ प्रॉपर्टी होती है, फर्नीचर, स्टॉक, बिल्डिंग, ये वो, यानी फर्म के कुछ अपने एसेट्स होते हैं। और कुछ मेरे अपने घर में भी अपने एसेट्स रखे होते हैं, मेरे घर में भी फर्नीचर रखा है, सिलेंडर रखा है, चूल्हा रखा है, बहुत सारी सोफा रखा है, ये मेरे हो गए पर्सनल एसेट। तो अब ये सेक्शन 49 ये कहता है कि फर्म के जो एसेट्स होते हैं, फर्म के जो एसेट्स होते हैं, उन एसेट्स को आप जब इस्तेमाल करोगे तो पहले कौन से डेट को पे करने के लिए इस्तेमाल करोगे? फर्म्स डेट। तो फर्म के एसेट्स पहले फर्म डेट को पे करने में यूज किए जाएंगे, और अगर वो फिर भी बच गए तो, तो फिर वो प्राइवेट डेट पे करने में आप इस्तेमाल कर सकते हो, अगर बच गए तो, अगर बच गए तो। सेक्शन 49 कहता है कि फर्म के जो भी एसेट्स होते हैं वो पहले कौन से डेट को पे करने में यूटिलाइज होने चाहिए? फर्म के डेट को, और अगर बच गए तो फिर पार्टनर अपने घर के डेट को पे करने में यूज कर सकता है। लॉजिकल।
फिर बताओ जो पार्टनर के घर में एसेट्स रखे हैं, बर्तन, चूल्हा, सोफा, फर्नीचर, तो पार्टनर के अपने पर्सनल एसेट्स पहले कौन से डेट्स पे करने के लिए इस्तेमाल किए जाएंगे? Private debt. तो कितना लॉजिकल पॉइंट है। और अगर फिर भी कुछ बच गए उसके पास बर्तन वर्तन, तो वो फिर किस डेट को पे करने में इस्तेमाल किए जाएंगे? फर्म्स डेट, अगर बच गए तो, या अगर जरूरत पड़ी तो, अगर जरूरत पड़ी तो। तो इसका मतलब सेक्शन 49 का पूरा क्रक्स अगर मैं दो लाइनों में बोल दूं कि कोई भी एसेट हो, चाहे फर्म का एसेट हो चाहे पार्टनर का एसेट हो, पहले कौन सा डेट पे करना है? जो एसेट है, यानी कि जिसका डेट उसी का एसेट पहले वहां पे इस्तेमाल किया जाएगा। तो अगर फर्म का डेट है तो फर्म का एसेट्स पहले वहीं पे इस्तेमाल होगा, अगर पार्टनर का अपना पर्सनल डेट है तो पार्टनर का अपना पर्सनल एसेट भी वहीं पे इस्तेमाल होगा। लॉजिकल? तो ये भी सेक्शन छोटा सा हमको पता होना चाहिए, सेक्शन 49। तो एक बार यहां तक आप मुझे बता दो कि सबको अच्छे से बिल्कुल क्लियर हो गया, क्योंकि थ्योरी के अंदर ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स होते हैं। अब हम मेनली चैप्टर के अंदर घुसते हैं और इस चैप्टर के अंदर आपसे दो प्रकार से सवाल पूछे जा सकते हैं, तो इसीलिए हम फोकस करेंगे दोनों ही चीजों पर कॉन्सेप्चुअल तरीके से। एक होता है या तो हमसे मुंशीगिरी करवाएगा जर्नल के तरीके से, या फिर हमसे मुंशीगिरी करवाएगा लेजर के तरीके से, ठीक है ना। दो, दो तरीकों से मुंशीगिरी हो सकती है। तो मैं पहले आपको 10-15 मिनट लगाऊंगा कुछ भी एक बेसिक कॉन्सेप्ट समझाने के लिए, ताकि आपके माइंड में एक पिक्चर हमेशा क्लियर चलती रहे, और फिर चाहे वो जर्नल एंट्री करवा ले या फिर चाहे वो लेजर करवा ले, हम उसको कर सकते हैं। कुछ स्पेशल पॉइंट्स भी होंगे इसमें मुंशीगिरी के बीच में, उनको हम अलग से डील करेंगे। तो पहले मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट समझा देता हूं कि आखिर जब बिजनेस बंद होता है तो कहानी होती क्या है, ठीक है। तो एक बिजनेस बना लेते हैं हम। अब आप कोई भी बिजनेस अगर बनाओगे तो उस बिजनेस के अंदर आपको लायबिलिटी साइड में करंट लायबिलिटीज नजर आएंगी, मान लेते हैं 10 रुपए की। आपको दो पार्टनर्स की मान लेते हैं कैपिटल नजर आएगी 15 रुपए की, और इसके अलावा आपको क्या नजर आ सकता है, ज्यादा से ज्यादा रिजर्व नजर आ सकता है 20 रुपए का। इसके अलावा आपको प्रैक्टिकली पार्टनरशिप फर्म की लायबिलिटी साइड में और कुछ भी नजर नहीं आएगा। अगर लग रहा है तो एक बार मुझे बताने की कोशिश करो। या तो रिजर्व होगा, या पार्टनर्स के कैपिटल होंगे, या फिर कोई करंट लायबिलिटी होगी। आमतौर पे पार्टनरशिप फर्म की कोई नॉन करंट लायबिलिटी होती नहीं है, और रिजर्व में सारे ही मैंने मान के चल लिए, और कैपिटल तो मान के चल लिए, ज्यादा से ज्यादा करंट अकाउंट होगा, तो करंट और कैपिटल एक ही चीज हो जाती है इस चैप्टर में। तो लायबिलिटी साइड में यही होएगा।
एसेट साइड की बात करूं बिजनेस के, तो हो सकता है उसके पास कुछ कैश हो, उनके पास कोई फिक्स्ड एसेट्स हो, उनके पास कुछ और दूसरे करंट एसेट्स हो एक्सेप्ट कैश, क्योंकि कैश मैं अलग से लिख चुका, तो उसके अलावा कोई और करंट एसेट हो सकता है, कुछ भी हो सकते हैं, स्टॉक हो सकता है, डेटर हो सकते हैं, बिल रिसीवेबल हो सकता है, प्रीपेड एक्सपेंस हो सकता है, कुछ भी फलाना ढिमकाना जो भी आप सोच सकते हो, जहां तक आपकी सोच जा सकती है वो हो सकते हैं। और इसके अलावा कूड़ा हो सकता है, राइट। कूड़े का मतलब fictitious asset, advertisement suspense, fictitious asset, कोई भी। तो कितने रुपए का होगा कूड़ा बताओ क्षितिज भाई? 20, वेरी गुड। तो देखो बैलेंस शीट टैली हो गई, बिजनेस कंप्लीट हो गया। तो सबसे पहले ये माइंडसेट लेकर चलो इस चैप्टर में कि इसके, इससे ज्यादा बैलेंस शीट में कुछ नहीं होता, इससे ज्यादा बैलेंस शीट में कुछ नहीं होता। फिक्स्ड एसेट का मतलब है कि सारे फिक्स्ड एसेट आ गए इसमें, goodwill, patent, machine, land, building, furniture, सब कुछ, प्रीमाइसेस। करंट एसेट का मतलब है सारे करंट एसेट आ गए इसमें, stock, debtor, inventory, trade receivable, bill receivable, prepaid expense, interest accrued, etcetera etcetera, जो भी आप सोच सकते हो। तो सबसे पहले आपका माइंडसेट ये क्लियर हो गया, तो बिजनेस हो गया कंप्लीट। अब ये बिजनेस हो चुका है बंद। तो बिजनेस के बंद होने का मतलब ये होता है कि अब इस बैलेंस शीट में जितनी लायबिलिटी साइड में बातें हैं और जितनी एसेट साइड में बातें हैं, इन सबका रेलिवेंस अब जीरो हो चुका, क्योंकि ये एसेट क्या होते हैं, देखो एसेट की परिभाषा क्या सिखाते हैं बच्चे को 11th में, resources owned by the business which will give it future economic benefit, ये एग्जैक्ट परिभाषा होती है। तो अब क्या ये मुझे कोई फ्यूचर में इकोनॉमिक बेनिफिट देने वाली चीजें बची हैं क्या? कुछ नहीं, बिजनेस तो आज बंद हो चुका है। तो ये पूरी बैलेंस शीट अब इररेलिवेंट हो गई है, यानी कि इसका रेलिवेंस जो है खत्म हो गया है। तो हम क्या करते हैं, हमेशा Dissolution होते ही फर्म का तीन खाते बना रहे हैं अभी। एक खाते का नाम है रियलाइजेशन अकाउंट फिलहाल के लिए, दूसरा हो गया पार्टनर का कैपिटल अकाउंट फिलहाल के लिए, और तीसरा हो गया कैश अकाउंट, क्योंकि कैश अकाउंट से यह पता लगता है कि हमारे पास पैसे कितने हैं, हमारे पास पैसों का हिसाब किताब क्या चल रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली जब बिजनेस बंद होता है तो हमको फाइनली अपने पैसों का हिसाब किताब क्लोज करना पड़ता है। तो हम तीन लेजर अकाउंट प्रिपेयर करते हैं मेनली। अब आप देखो बड़े ध्यान से, सबसे पहला जो स्टेप होता है वो ये होता है कि हमारे जितने भी एसेट्स होते हैं, हम अपने इन एसेट्स की पोटली बनाते हैं, और इन एसेट्स को अब क्योंकि हमको बाजार में लेके जाना है तो पहले हम इनको बैलेंस शीट से खाली कर देते हैं, यानी कि बैलेंस शीट से इनको हटा देते हैं। तो सबसे पहले मैं फिक्स्ड एसेट को हटाता हूं 15 रुपए को। तो फिक्स्ड एसेट को मैं बैलेंस शीट से जब हटाकर पोस्ट करता हूं तो मैं उसको रियलाइजेशन अकाउंट के अंदर पोस्ट कर देता हूं। अब इसकी जर्नल एंट्री आपको अपने मन में सोचनी है।
एक एसेट है जो अपना रेलिवेंस खो चुका, यानी एसेट हमें छोड़कर चला गया, तो आप उस एसेट को क्रेडिट करोगे तो जर्नल एंट्री में फिक्स्ड एसेट क्रेडिट हो जाएगा और उसको हम एक नए खाते में डाल देते हैं, नए खाते में डेबिट कर देते हैं, यानी रियलाइजेशन अकाउंट में डेबिट कर देते हैं, तो रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट हो जाएगा। तो हमेशा एसेट को ट्रांसफर करने की जर्नल एंट्री क्या बनेगी, अब अपने मुंह से बोलो, realisation account debit to fixed asset account, clear. फिर इसी तरह हम अपने करंट एसेट्स भी बाजार में बेचने के लिए पोटली में डालते हैं और बैलेंस शीट से इनको हटा देते हैं और बैलेंस शीट से हटाकर इनको रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं। तो ये करंट एसेट्स भी हमारे बैलेंस शीट से ट्रांसफर हो गए और रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर हो गए। तो क्या एंट्री बनेगी, एंट्री आप बोलो, realisation account debit to current asset, ठीक है। अब कैश हमारे पास है पांच रुपए, तो इसको अब हम बैलेंस शीट से हटा देते हैं। और हटाने का मतलब है कि अब कैश को थोड़ी ना हम बाजार में बेचने जाएंगे। बताओ कोई ऐसा होता है क्या बिजनेस बंद हो गया, हम अपने गल्ले से पैसा कैश लेके निकले कि मैं इसको बाजार में बेचने जा रहा हूं, इसको तो आप बाजार में नहीं बेचने जाते। तो इसीलिए कैश कभी भी रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं होता। पहले पॉइंट क्लियर हो गया। हम कैश के लिए तो अलग से कैश अकाउंट बना ही रहे होते हैं, यानी हम बस ये लिख लेते हैं कि हमारे पास अभी कैश का ओपनिंग बैलेंस जो है वो कितने रुपए है, पांच रुपए। तो इसीलिए कैश जो होता है वो अलग से कैश अकाउंट में ही शो हो रहा होता है, उसको हम रियलाइजेशन अकाउंट में नहीं लिखते। लॉजिकल है, आप उसको बेचोगे थोड़ी ना। कैश भी क्लियर हो गया, कैश या बैंक एक ही बात होती है। और चौथा आइटम होता है कूड़ा, यानी फिक्टिशियस एसेट, बीस रुपए का। तो क्या आप कूड़ा बाजार में बेचने जाओगे? मतलब वैसे बिल्कुल लिटरल मीनिंग लेकर चलो, हाँ सर हम तो कबाड़ा बेचते हैं बाजार में, वो अलग बात है। लेकिन जब हम बिजनेस को बंद कर रहे हैं, हम अपने फिक्स्ड एसेट करंट एसेट को बेच रहे हैं, फिक्टिशियस एसेट्स तो वैसे भी क्या होते हैं, काल्पनिक एसेट, यही उनकी परिभाषा होती है। ये कोई एसेट थोड़ी ना, कोई खरीदेगा थोड़ी ना। आप किसी को बोलो कि मैं एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस अकाउंट बेचने आया हूं, कितने का लोगे, वो कहेगा ये कुछ कुछ नहीं, इसकी वैल्यू कुछ नहीं होती। तो ये कभी भी बिक नहीं सकते, तो इसीलिए इनको रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर नहीं किया जाता। ये हमेशा राइट ऑफ ही होते हैं। तो चाहे हम एडमिशन के चैप्टर में हो, चाहे रिटायरमेंट के चैप्टर में हो, चाहे डेथ के चैप्टर में हो, ये हमेशा क्या होते हैं, राइट ऑफ होते हैं। तो इनको हम बैलेंस शीट से हटाकर कहां ट्रांसफर करते हैं, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड पर, यानी कि पार्टनर्स इनको राइट ऑफ कर लेते हैं। तो जैसे अगर बीस रुपए का कूड़ा था तो दोनों पार्टनर्स को दस दस मान लेते हैं, वो मिल जाएगा। तो एक बार इसकी जर्नल एंट्री बोलो, partners capital account debit to कूड़ा। क्लियर हो गया। तो एसेट साइड समझ गए कि कैसे अपने को खाली करनी है।
अब आते हैं लाइबिलिटीज पर। लाइबिलिटीज जो होती हैं उसमें मैंने आपको बताया कि एक ही आउटसाइड लाइबिलिटीज आपके लिए होती हैं, वो होती हैं करंट लाइबिलिटीज। तो जितनी भी करंट लाइबिलिटीज होती हैं हम उन करंट लाइबिलिटीज को बैलेंस शीट से खत्म कर रहे हैं, इनका रेलिवेंस खत्म हो गया। तो अगर किसी लाइबिलिटी को आप खत्म करते हो बैलेंस शीट से, तो इसका मतलब आपको अब लाइबिलिटी को डेबिट करना पड़ेगा, तभी उसका रेलिवेंस खत्म हो रहा है। तो लाइबिलिटी को डेबिट कर दिया और उसको अब हम क्रेडिट करते हैं एक नए खाते में, और नए खाते का नाम है रियलाइजेशन अकाउंट। तो दस रुपए की जो हमारी करंट लाइबिलिटी थी वो हमारे रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर हो गई, यानी हमने उसको बैलेंस शीट से हटा दिया। मैंने कहा अब ये करंट लाइबिलिटी बैलेंस शीट में क्या कर रही है, ये तो अब हमारे ऑफिस के बाहर खड़ी हो गई है, तो ये आदमी अब ऑफिस के बाहर खड़ा है ऐसा समझ लो, और हमसे दस रुपए मांग रहा है। तो हमारी जितनी भी करंट लाइबिलिटीज होती हैं उसको हम रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर कर लेते हैं। अब इसकी जर्नल एंट्री बोलो, बिल्कुल सही। तो करंट लाइबिलिटीज को क्लोज करने की जर्नल एंट्री क्या बन गई, current liabilities account debit to realisation account. Clear हो गया पॉइंट। उसके बाद एक्स और वाई की कैपिटल्स हैं पंद्रह और पंद्रह रुपए। तो ये तो आप शुरू से देख रहे हो कि इनकी कैपिटल्स को हम कहीं ट्रांसफर नहीं करते, इनकी कैपिटल्स तो सिंपली कैपिटल अकाउंट में प्रेजेंट कर दी जाती हैं बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, यानी कि आज एक्स और वाई की कैपिटल्स कितनी कितनी है, पंद्रह और पंद्रह है, तो ये तो ऑटोमेटिकली यहां पे आ गई। फिर रिजर्व, अब ये बताओ रिजर्व जो होता है वो कोई आदमी होता है या ये कोई आपसे पैसे मांग रहा है बीस रुपए खड़े होके, मटका मटका आपसे पैसे मांगेगा कि लाओ मेरे को बीस रुपए दो, ये कोई आदमी तो है नहीं, तो ये कोई करंट लाइबिलिटी नहीं होती, तो इसको रियलाइजेशन में इसलिए ट्रांसफर नहीं करते। रिजर्व्स को इसीलिए हम कहां ट्रांसफर कर देते हैं, पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में। शुरू से यही करते आ रहे हैं, क्योंकि रिजर्व पर पार्टनर का अधिकार है, क्योंकि ये एक तरह के पार्ट ऑफ प्रॉफिट्स ही तो थे किसी जमाने में, तो ये हम पार्टनर्स के बीच में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो चाहे कोई सा भी चैप्टर हो, रिजर्व हमेशा कहां पर चला जाता है, पार्टनर्स के बीच में चला जाता है। तो अब आप देखो आपकी पूरी बैलेंस शीट क्या हो चुकी है, खाली हो चुकी है। तो Dissolution का मतलब ये होता है कि सबसे पहला स्टेप आपका ये है कि पूरी बैलेंस शीट को क्या कर दिया जाए, खाली कर दिया जाए, यानी कि एम्प्टी कर दिया जाए, सारी चीजें वहां से निकाल के कहीं ना कहीं चली जाएंगी। पहले इतना स्टेप याद आ गया। अब मैं एसेट की पोटली बना चुका, ये रही एसेट की पोटली। अब मेरे पास एसेट्स जो हैं वो पोटली में रखे हुए हैं थर्टी फाइव रुपए के। अब मैं बाजार जा रहा हूं, मैं कह रहा हूं मेरे फिक्स्ड एसेट कौन खरीदेगा, कौन खरीदेगा, मेरे करंट एसेट कौन खरीदेगा। तो मैं बाजार जाके अपने फिक्स्ड एसेट्स या करंट एसेट्स को क्या करता हूं, बेचता हूं। तो जब मैं अपने एसेट्स को बेचूंगा तो मुझे बदले में क्या मिलेगा, कैश, पैसा मिलेगा। तो मान लो मैंने अपना एसेट बेच दिया, तो मेरे को डेबिट में क्या लिखना है? कैश अकाउंट, क्योंकि मेरे को पैसा मिला, तो एंट्री हो रही है फिलहाल कैश अकाउंट डेबिट, पैसा मिल गया। अब मैंने अपने एसेट जो है वो अब एक नए अकाउंट में ट्रांसफर कर ही लिए थे, रियलाइजेशन अकाउंट डेबिट में। तो जैसे ही अब मैं ये एसेट्स मुझे छोड़कर चले जाएंगे, मान लो ये दोनों एसेट मैंने बेच दिए, ये हमें छोड़कर चले गए, तो इसका मतलब मुझे अब रियलाइजेशन अकाउंट को ही क्रेडिट करना चाहिए, क्योंकि ये एसेट्स जो हैं रियलाइजेशन में आए थे तो डेबिट करा, और अब ये हमें छोड़कर जा रहे हैं तो रियलाइजेशन में ही क्रेडिट करना चाहिए। तो जब भी एसेट बेचा जाता है तो अब आप एंट्री बोलो क्या बनती है? बिल्कुल सही, तो कैश अकाउंट डेबिट, क्योंकि पैसा आया, टू रियलाइजेशन अकाउंट। तो एक बार दोबारा बोलो, जब भी एसेट बेचा जाएगा तो क्या एंट्री बनती है? Cash account debit to realisation. Clear हो गई एंट्री। तो मान लो मैंने अपने फिक्स्ड एसेट को दस रुपए में बेचा फॉर एग्जांपल, तो देखो मेरी पोस्टिंग रियलाइजेशन अकाउंट में मैं क्रेडिट साइड पे लिख दूंगा बाय कैश दस रुपए, और कैश अकाउंट के डेबिट साइड पर लिख दूंगा टू रियलाइजेशन दस रुपए। इसका मतलब मैंने एसेट बेच दिया। क्लियर हो गया एसेट बेचने का मतलब। अब कभी-कभी एसेट बेचने की बजाय एक पार्टनर कहता है, एक्स पार्टनर कहता है कि ये जो फर्नीचर है या ये जो करंट एसेट है ये मुझे बड़ा पसंद आ रहा है, घर से पत्नी का फोन आया कि आते आते स्टॉक ले आना, आपकी, आपका फर्म तो बंद हो गया। तो कई बार पार्टनर क्या करता है, एसेट को बेचता नहीं है, कई बार कोई पार्टनर उस एसेट को टेक ओवर कर लेता है। तो फर्म कहती है भाई देखो, चाहे तुम इसको बेचो चाहे तुम टेक ओवर कर लो, फर्म का एसेट तो गया उसको छोड़कर। तो फर्म का एसेट अगर उसको छोड़कर गया तो फर्म को रियलाइजेशन अकाउंट तो क्रेडिट करना ही पड़ेगा, क्योंकि फर्म का एसेट फर्म को छोड़कर चला गया। लेकिन इस बार क्या मुझे पैसे मिले? नहीं मिले, फर्म को पैसे तो नहीं मिले, फर्म का तो बल्कि जो पार्टनर के प्रति लायबिलिटी होता है वो कम हो गया, क्योंकि अब फर्म क्या बोलेगी पार्टनर से, देखो तुम फर्नीचर लेके गए थे तो अब हम तुम्हें इतने रुपए कम देंगे, तुम इतने का फर्नीचर लेके गए थे, हम इतने रुपए तुम्हें कम देंगे। तो अगर आप पूरा पहलू समझो तो फर्म का एसेट उसको छोड़कर गया, तो इसीलिए फर्म रियलाइजेशन को क्रेडिट करेगी, और पार्टनर के प्रति उसकी लायबिलिटी कम हो रही है तो इसीलिए वो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को डेबिट करेगी। तो जब भी कोई एसेट पार्टनर टेक ओवर करता है तो हमारी एंट्री क्या होती है? Partner capital account debit to realisation. तो मान लेते हैं एक्स पार्टनर ने करंट एसेट टेक ओवर करा पंद्रह रुपए में, तो मेरी पोस्टिंग कैसे बनेगी? मैं लिखूंगा बाय एक्स कैपिटल अकाउंट पंद्रह रुपए, और एक्स के कैपिटल अकाउंट में डेबिट साइड पर पोस्ट कर दूंगा पंद्रह रुपए।
तो क्लियर हो गया पॉइंट। अब मैं रिपीट कर रहा हूं, नीले रंग से हाईलाइट करके ध्यान से सुनना। अगर एसेट बेचा तो क्या एंट्री होती है? Cash account debit to realisation, okay. और अगर एसेट पार्टनर ने टेक ओवर करा तो क्या एंट्री होती है? Partners capital account debit to realisation. समझ गए लॉजिक? तो एसेट्स हमने बेच दिए। फिर एसेट्स बेचने के बाद या टेक ओवर होने के बाद जो भी हमें पैसा मिला वो अब हमें किसे पे करना पड़ता है? आउटसाइड लायबिलिटीज को पे करना पड़ता है। तो खैर हमारे सवाल में एक ही करंट लायबिलिटी है दस रुपए, तो मान लेते हैं आपने इनको लेकिन बारह रुपए पे करे, क्योंकि भाई हो सकता है बारह पे करे या हो सकता है आठ पे करे, कुछ भी पे करे। तो ज-, आपको अगर करंट लायबिलिटी को बारह रुपए पे करने पड़ रहे हैं तो आपकी अब लायबिलिटी खत्म हो गई। तो जब लायबिलिटी आपने डाली थी अकाउंट में तो क्रेडिट करा था, और आज वो लायबिलिटी खत्म हो गई तो आपको डेबिट करना पड़ेगा, और पे करने के लिए आपका क्या जाता है? कैश जाता है। तो क्रेडिट किसको करेंगे? कैश को करेंगे। तो अब पूरी एंट्री बनाओ अगर कि आपने लायबिलिटी को कैश पे करा तो क्या एंट्री बनेगी? बिल्कुल सही, realisation account debit to cash. मान लेते हैं मैंने बारह रुपए पे करे तो एंट्री बन गई realisation account debit to cash. तो इसका मतलब मैंने अपने करंट लायबिलिटी वाले आदमी को पे कर दिया, तो कैश अकाउंट में क्रेडिट साइड पर इसकी पोस्टिंग आ जाएगी, मतलब मैंने बारह रुपए पे कर दिए। क्लियर हो गई? तो एक बार रिपीट करो। तो अगर हम कोई भी आउटसाइड लायबिलिटी को पे ऑफ कर देते हैं तो क्या एंट्री बनती है? Realisation account debit to cash. फिर ऐसे ही मान लो पे करने की बजाय मान लो कोई पार्टनर ये कह देता कि इसको पे मत करो, इसको मैं टेक ओवर कर लेता हूं, तो फिर क्या फर्म कैश अकाउंट यूज करती? नहीं, क्योंकि फर्म का तो फिर पैसा गया ही नहीं। लेकिन क्योंकि फर्म की लायबिलिटी पार्टनर ने टेक ओवर कर ली, तो अब तो बल्कि फर्म का पार्टनर के प्रति लायबिलिटी और बढ़ जाएगा। तो ऐसे केस में फिर आप टू कैश लिखने की बजाय लिखते to partner capital account for example. तो इसको रिपीट करो, अगर कोई भी outside liability partner take over करता तो आपकी क्या जर्नल एंट्री बनती? Realisation account debit to partner capital account, और इसकी पोस्टिंग फिर हम पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में करते, कैश अकाउंट में नहीं करते, पर मैं मान लेता हूं हमारा ओरिजिनल कैश है। तो अब देखो हमने एसेट्स की पोटली बना ली, एसेट्स को बेच दिया, लायबिलिटी को पे कर दिया। यही तो काम होता है बिजनेस बंद होने पे, काम खत्म हो गया। काम खत्म होने पर जब आप सबसे पहले रियलाइजेशन अकाउंट को क्लोज करते हो तो आपको इसमें यह पता लगता है कि मेरा नुकसान कितना हुआ है। तो आप देखो कि आपका टोटल क्या आ रहा है डेबिट साइड का, 47, तो आपका एक लॉस बचेगा बैलेंसिंग फिगर कितने रुपए, बारह रुपए। तो इसका मतलब आपको कितना लॉस हो गया? बारह रुपए का। अब मैं इसको देखो क्रॉस चेक करवाऊंगा, ये फायदा होता है। मुझे लॉस होता क्यों है रियलाइजेशन में, सोचो, या मतलब इस बंद होने में। वेरी गुड, एसेट की कम वैल्यू जो आपको मिली या फिर लायबिलिटी को जो आपने ज्यादा पे करा। अब देखो क्रॉस चेक करते हैं। फिक्स्ड एसेट जो पंद्रह रुपए का था वो मैंने बेचा कितने में था? सिर्फ दस रुपए में, है ना। तो फिक्स्ड एसेट में मेरा कितना नुकसान हो रहा था? पांच रुपए। फिगर जोड़ते रहना। करंट एसेट जो बीस रुपए का था वो मैंने टेक ओवर करा था सिर्फ कितने रुपए में? पंद्रह रुपए में। तो करंट एसेट में भी कितना नुकसान हो गया था? पांच। तो टोटल कितने हो गए अब तक नुकसान? दस। करंट लायबिलिटी जो थी तो दस की, पर आपने उसको पे करे बारह, तो कितना नुकसान हो गया? दो का। तो पांच और पांच और दो कितना नुकसान हो गया? बारह का। तो देखो क्रॉस टैली हो गया ना। तो नुकसान बेसिकली होता क्यों है Dissolution में? या तो आपके एसेट सस्ते बिक रहे हैं या आपने आउटसाइड लायबिलिटियों को ज्यादा दे दिया होगा, तो ये नुकसान हो गया बारह रुपए का। अब नुकसान जो होगा वो ऑब्वियसली किन के बीच में बढ़ जाएगा? पार्टनर्स के बीच में, छह रुपए और छह रुपए, तो ये हो गया नुकसान। अब पार्टनर से भी तो हम हिसाब किताब करते हैं ना, फर्म कहती है पार्टनर से भाई तुमसे भी तो हम हिसाब किताब करेंगे। तो अगर आप एक्स पार्टनर का देखो तो एक्स पार्टनर का डेबिट का टोटल ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब एक्स पार्टनर से तो उल्टा फर्म को अब लेना है पैसा। एक्स पार्टनर से फर्म कहेगी कि भाई तुम अपने घर से कितने रुपए लेकर आओगे। अगर मैं एक्स पार्टनर का बैलेंस निकालूं तो क्रेडिट में छह बचेगा, इसका मतलब फर्म कहेगी एक्स पार्टनर से कि तुम छह रुपए अपने घर से लेकर आओ। बात समझ आई? तो एक बार जरा इसकी जर्नल एंट्री बोलना, cash account debit to ex capital account. तो अगर किसी भी पार्टनर से पैसे मंगवाए जा रहे हैं या जिसको डेफिशिएंसी कहते हैं तो उसकी जर्नल एंट्री होती है cash account debit to ex partner account. फिर इसी तरह वाई, वाई का अगर हम टोटल करेंगे तो क्रेडिट साइड का ज्यादा है थर्टी फाइव, तो वाई का जो बैलेंस बचेगा वो बचेगा डेबिट साइड में कितने रुपए? थर्टी फाइव में से सोलह गए नाइन, नौ रुपए, सॉरी ट्वेंटी फाइव में से सोलह गए नाइन रुपए। तो इसका मतलब है कि वाई को फर्म उल्टा पे करेगी, वाई को कहेगी कि वाई हम तुम्हें नौ रुपए दे रहे हैं। तो इसकी जर्नल एंट्री बोलो, Y's capital account debit to cash. तो लेन देन करती है ना फर्म अपने पार्टनर्स से, तो एक्स से छह रुपए मांगेगी और वाई को नौ रुपए देगी। क्लियर हो गया पॉइंट यहां तक सब बच्चों को? तो अब देखो, जब वाई को नौ रुपए वो पे करेगी तो फर्म का कैश कम हो गया नौ रुपए क्रेडिट साइड, और एक्स से छह रुपए मंगवाएगी तो बताओ क्षितिज भाई छह रुपए कहां? डेबिट साइड, क्योंकि एक्स जो है वो छह रुपए फर्म को देगा, तो फर्म के पास पैसा आ गया। तो फर्म कहती है मेरा हिसाब अब क्लियर हो गया, इसका मतलब मेरे पास जो भी कैश था उसका हिसाब मैंने क्लियर रख लिया, यानी कैश अकाउंट आपका हमेशा क्या करेगा, टैली करेगा। तो मैंने आपको कॉन्सेप्ट में ही एक सवाल करवा दिया बेसिकली, क्योंकि सवाल का डिजाइन यही होता है और यही इसका मेन कॉन्सेप्ट होता है। अब चाहे वो इसमें लेजर करवा ले तो भी आप समझ गए, और चाहे वो इसी से जर्नल करवा ले तो भी आपको उसका हिडन कॉन्सेप्ट पता है। तो एक बार बड़े ध्यान से रिवाइज करवा देता हूं, सुन लेना ताकि रैप अप हो जाए कॉन्सेप्ट। एसेट्स को क्लोज करने की एंट्री क्या होती है? Realisation account debit to asset. Liabilities को क्लोज करने की एंट्री क्या होती है? Liabilities account debit to realisation. फिर एसेट को बेचने की एंट्री क्या होती है? Cash account debit to realisation. Asset को अगर पार्टनर टेक ओवर कर लेता है तो क्या एंट्री होती है? Partner capital account debit to realisation. फिर आउटसाइड लायबिलिटी को पे करने की क्या एंट्री होती है? Realisation account debit to cash. फिर आउटसाइड लायबिलिटी को अगर पार्टनर टेक ओवर कर ले तो क्या एंट्री होती है? Realisation account debit to partner capital. Clear हो गए सारी बातें। फिर जो भी लॉस आया, मान लो लॉस की भी जर्नल एंट्री बताओ क्या हो रही है? Partners capital account debit to realisation. उसके बाद बस पार्टनर से अगर हमने पैसे मंगवाए, जैसे एक्स से पैसे छह रुपए मंगवाए तो क्या एंट्री होगी? Cash account debit to X capital. और अगर हम वाई को पे कर रहे थे नौ रुपए तो उसकी क्या एंट्री होगी? Y capital account debit to cash. तो समझ रहे हो, जर्नल एंट्री इसी हिसाब से इसी पैटर्न पे चलती है। और लेजर बोलेगा तो लेजर हम इस तरह से कर लेंगे। तो ये तो था बेसिक कॉन्सेप्ट। अब आते हैं कि भाई इसमें स्पेशल पॉइंट्स क्या-क्या हैं, तो उनकी चर्चा कर लेते हैं अलग से। तो स्पेशल पॉइंट जो इस चैप्टर में है वो क्या है? तो सबसे पहला है पॉइंट नंबर वन, जल्दी जल्दी डिस्कस करते रहेंगे, बस आप सुनते रहना। पहला पॉइंट जो है वो है, कई बच्चे एग्जाम में गलती कर सकते हैं, हमें बैलेंस शीट के अंदर डेटर्स दे रखे होते हैं और प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दे रखा होता है मान लो, तो ऑब्वियसली बाहर के कॉलम में डेटर्स की नेट वैल्यू दे रखी होती है 9500 और नीचे एडजस्टमेंट में लिखा होता है rupee 2000 debtors were bad.
तो इसको कैसे हमको डील करना है, इस पर चर्चा है, ठीक है। तो अब ध्यान से सुनना, जब हम इसको डील करते हैं तो सबसे पहले बस आपको एक ही नियम का ध्यान रखना है कि एसेट्स को और लायबिलिटीज को रियलाइजेशन अकाउंट में ट्रांसफर करने के टाइम पर हम डेटर की जो ग्रॉस वैल्यू होती है, यानी कि जो डेटर की दस हजार वैल्यू है, उसको ट्रांसफर करते हैं एसेट साइड पर। यानी कि डेटर्स जब ट्रांसफर होंगे रियलाइजेशन में तो क्या वैल्यू पर ट्रांसफर होंगे? दस हजार पर ट्रांसफर होंगे। और जो प्रोविजन होता है उसका, यानी प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट जो होता है, नीले रंग से हाईलाइट कर रहा हूं, पांच सौ रुपए वाला, उसको हम अलग से एज अ लायबिलिटी की तरह, क्योंकि और प्रोविजंस होते भी लायबिलिटी हैं, क्रेडिट साइड पे अलग से ट्रांसफर करेंगे। अगर आप डायरेक्टली नाइंटी फाइव हंड्रेड ट्रांसफर कर दोगे तो आपका तो आपको नाइंटी फाइव हंड्रेड ट्रांसफर नहीं करने। अब उसने नीचे एडजस्टमेंट में दे रखा था कि रुपी दो हजार डेटर्स जो है वो बैड हो गए, तो आपको हमेशा इसलिए डेटर्स टेन थाउजेंड ही मानकर अपना क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा। दस हजार डेटर्स में से अगर दो हजार बैड हो गए तो कितने बचे? आठ हजार। तो इसका मतलब यह होता है कि आपको जो कैश रिसीव हुआ है डेटर से वो आठ हजार रुपए हुआ है। तो इसका ट्रीटमेंट ऐसे कंप्लीट होगा। तो इसमें जो बच्चा गलती करता है वो सिर्फ क्या करता है कि वो नाइंटी फाइव हंड्रेड को ही ट्रांसफर कर देता है और फिर गड़बड़ हो जाती है। तो ये क्लियर हो गया। इसके बाद special point number two, special point number two है डब्ल्यू सी आर को लेकर, क्योंकि सिर्फ इसी का ट्रीटमेंट अलग होता है इस चैप्टर में, तो उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। तो डब्ल्यू सी आर तो आपको याद ही होगा क्या था, मटका, स्पेशल रिजर्व वर्कमैन को देने के लिए मजदूर का अगर हाथ कट जाए तो, तो वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व तो हमको बैलेंस शीट में दे रखा होगा। अब सबसे बड़ा पॉइंट ये आएगा कि या तो नीचे आपको एडजस्टमेंट में कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी, या हो सकता है आपको नीचे इंफॉर्मेशन दे रखी है कि एक वर्कमैन कॉम्पनसेशन लायबिलिटी आ गई आठ हजार की, या नीचे वो दे देगा कि एक वर्कमैन कॉम्पनसेशन लायबिलिटी आ गई चौदह हजार की। तो हर केस में क्या होगा उस पर चर्चा कर लेते हैं। तो मैं आप ही से पूछ लेता हूं, मान लो अगर कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व के अगेंस्ट, तो क्या करेंगे? ठीक है, तो रियलाइजेशन में हमको कुछ नहीं करना, तो फिर तो हम सीधे सीधे रिजर्व को पार्टनर्स कैपिटल में बांट देंगे, यानी डब्ल्यू सी आर दस हजार जो है वो पांच पांच हजार दोनों पार्टनर्स को मिल जाएगा, राइट, क्योंकि कोई इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी। तो ये तो हो गया सिंपल केस।
दूसरा केस, अगर वर्कमैन कॉम्पनसेशन लायबिलिटी या क्लेम 8000 का दे रखा है तो उस केस में आपका रियलाइजेशन अकाउंट और पार्टनर कैपिटल अकाउंट में ट्रीटमेंट कैसे बनेगा, उस पर चर्चा कर लेते हैं। तो उस केस में क्या करेंगे? ठीक है, बिल्कुल सही। तो अब इस बार 10,000 के रिजर्व में से आप खाली 8,000 का तो रियलाइजेशन में ट्रांसफर करोगे, क्योंकि 8,000 तक का क्लेम आ चुका, और अब सिर्फ बचे हुए 2,000 ही कहां ट्रांसफर करोगे आप? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। तो एक्स और वाई को सिर्फ 2,000 मतलब एक एक हजार रुपए ही डब्ल्यूसीआर का मिलेगा। क्लियर हो गया पॉइंट? और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो भी क्लेम होते हैं एडजस्टमेंट्स के अंदर, you have to pay them, यानी कि उसको आपको पे भी करना पड़ेगा। तो डेबिट साइड पर आपको टू कैश 8,000 लिखना पड़ेगा, यानी कि आप उसको पे भी हमेशा करोगे। क्वेश्चन बोलेगा नहीं कि आपने पे करा, क्लेम आते ही आपको मजदूर को पे करना पड़ेगा। तो ये ट्रीटमेंट जो है इस केस में कंप्लीट माना जाएगा। ये भी क्लियर हो गया। और थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट, ये बच्चों को डाइजेस्ट नहीं होता, लेकिन आपको हाजमोला की गोली खाकर दो चार ग्लास पानी पीकर इसको डाइजेस्ट करना पड़ेगा। तो इसको बताओ कि क्या, अब इस बार हमारा रिजर्व जो है वो है खाली 10,000 का, लेकिन क्लेम आ गया है पन-, 14,000 का। तो अब हम क्या करेंगे? अब इसमें आपको डब्ल्यूसीआर जो ट्रांसफर करना है रियलाइजेशन में वो करना है 10,000, और पार्टनर्स को अब देने के लिए आप क्या दोगे? कुछ भी नहीं, क्योंकि आपका जो रिजर्व है वो पूरा का पूरा कहीं पर यूटिलाइज हो गया रियलाइजेशन में ही, और पार्टनर को देने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। तो आपको डब्ल्यूसीआर पूरा का पूरा रियलाइजेशन में ट्रांसफर करना है, और पार्टनर को आप क्या दोगे? कुछ भी नहीं, क्योंकि बचा ही नहीं। और जो नियम पहले सिखाया वही नियम अभी भी लागू होगा। अगर मजदूर ने क्लेम मांगा है 14,000 का, तो आपको क्या करना पड़ेगा? उसको पूरे 14,000 पे करने पड़ेंगे। तो you need to पे 14,000 रुपी टू मजदूर। ठीक है, तो इस ट्रीटमेंट को भी याद रखना है। तो इसमें पार्टनर को कुछ नहीं मिलेगा, जो भी पैसा है वो सीधा हम मजदूर को 14,000 पे करके दे देंगे। तो क्लियर हो गया डब्ल्यूसीआर। अच्छा, कई बच्चे ये भी पूछ लेते हैं कि सर मान लो क्लेम होता, एक केस 4 भी बना देता हूं, 10,000, तो क्या होता?
हाँ, तो हम डब्ल्यू सी आर ई दस हजार ट्रांसफर कर देते, पार्टनर्स को फिर हम उस केस में कुछ भी नहीं देते, और फिर जो क्लेम मांगा मजदूर ने उसी दस हजार क्लेम को हम क्या कर देते, पे कर देते, तो फिर ऐसे हो जाता। तो आपको इससे क्या शिक्षा मिली, क्या याद रखना है कि जो भी क्लेम मांगा जाएगा वो तो हमेशा पे करना ही करना है, बाकी डब्ल्यूसीआर कितना ट्रांसफर करोगे रियलाइजेशन में, जितना आपके पास है उसमें से क्लेम क्लेम जितना ट्रांसफर कर दोगे और बचा हुआ पार्टनर को दे दोगे, तो ये इसका फंडा होता है। फिर आ जाते हैं जी तीसरे स्पेशल पॉइंट पर। तीसरे स्पेशल पॉइंट में मैं दो रिजर्व इकट्ठे ही डिस्कस कर लेता हूं क्योंकि ये भी हो सकता है आपको बैलेंस शीट में नजर आ जाए। एक होता है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व और एक होता है बाय चांस अगर किस्मत आपकी खराब हो तो ये भी डराने के लिए दे देता है मशीनरी रिप्लेसमेंट फंड। बताओ क्षितिज भाई कौन सा बोला मैंने? मशीनरी रिप्लेसमेंट फंड, मतलब कि हमें लगता है कि बाद में हम कोई मशीन रिप्लेस करेंगे तो उसके लिए एक फंड बना के रख लेते हैं। तो इनको देख के आपको डरना नहीं है, अगर ये आ जाएं तो आप बेझिझक, बिना डरे, बेखौफ होकर इन दोनों को बस कहां ट्रांसफर कर देना, रियलाइजेशन अकाउंट में, और दैट्स इट, आपका काम खत्म, आपका ट्रीटमेंट खत्म, और कुछ नहीं करना, ना कुछ पे करना, ना पार्टनर को देना, नथिंग एल्स, ओवर। तो अगर ये दोनों नजर आ जाएं बाय चांस तो बस आप इनको रियलाइजेशन में क्रेडिट कर देना, आपका काम खत्म हो जाएगा। ठीक है जी, तो ये हो गया स्पेशल रिजर्व। इसके बाद है चौथा और सबसे इंपॉर्टेंट आइटम बैलेंस शीट के अंदर कि मान लो किसी पार्टनर ने फर्म को लोन भी दे रखा है, मतलब हमने पार्टनर से लोन ले रखा है, तो अब क्या होगा? तो सबसे पहली चीज तो ये कि अगर पार्टनर का लोन आपको दिख रहा है लायबिलिटी साइड, यानी कि फर्म ने किसी पार्टनर से अगर लोन ले रखा, तो उस केस में cbse ये कह देती है लेजर्स के केस में कि फिर आपको एक्स का लोन अकाउंट प्रिपेयर करना ही पड़ेगा, यानी आपको उस पार्टनर का लोन अकाउंट प्रिपेयर करना पड़ेगा, ये कंपलसरी है। पहली चीज तो ये। तो क्वेश्चन में आपका एक लेजर और ऐड हो गया, जितने बाकी सीखे थे तीन, उसके अलावा एक लेजर और ऐड हो गया। अब ट्रीटमेंट सीखो। तो बैलेंस शीट से जब आप चीजों को खाली करते हो तो एक्स लोन को खाली करके कहां लेके जाते हैं हम? उसके लोन अकाउंट में। यानी कि इसको रियलाइजेशन अकाउंट में कभी भी लिखने का पाप मत करना, इसका अलग खाता बनता है जिसका नाम होता है पार्टनर लोन अकाउंट। तो ये दस हजार रुपए अलग से अपने ही खाते में बैलेंस के रूप में प्रेजेंट कर दिए जाते हैं। जैसे आप कैश को करते हो तो उसी तरह से एक्स के लोन को भी आप उसी के अकाउंट में अलग से प्रेजेंट करोगे। पहले इतना पॉइंट क्लियर हो गया। अब उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज, किस पार्टनर का लोन है एक्स। तो आपने एक्स का कैपिटल अकाउंट भी बनाया ही होगा, या इनफैक्ट एक्स का क्या, आपने तो सभी पार्टनर्स का बनाया होगा, जेड का भी बनाया होगा, वाई का भी बनाया होगा, एक्स का भी बनाया होगा, बोलो हाँ। तो अब देखो बड़े ध्यान से, आपने एक्स में कुछ पोस्टिंग्स करी होंगी, मैं ऐसी करके दिखा देता हूं हाइपोथेटिकली, वाई और जेड से मुझे मतलब नहीं है। एक्स में मान लो आपने क्रेडिट साइड में लिख रखा है दस हजार, बीस हजार और डेबिट साइड में लिख रखा है पांच हजार। तो एक्स का बैलेंस कहां बच रहा है बताओ? एक्स का बैलेंस कहां बच रहा है? डेबिट साइड में बच जाएगा। कितने रुपए बच जाएगा एक्स का बैलेंस? पच्चीस हजार। कितने रुपए बच जाएगा? पच्चीस हजार, राइट। तो इस पच्चीस हजार के बैलेंस को बोलते हैं बच्चों क्रेडिट बैलेंस। आई होप ये सबको पता है, ये क्लास इलेवेंथ में सिखाया जाता है। तो डेबिट साइड बचे हुए बैलेंस को क्या बोला जाता है? Credit balance. इतने सब ओके हैं? तो अगर पार्टनर का क्रेडिट बैलेंस बचता है तो उस केस में तो हम माना यह जाता है कि हम उस पार्टनर को उसका लोन का पैसा पूरा चुकता कर देंगे। तो आप लोन के खाते में देखो, मैंने डेबिट साइड में क्या लिख दिया? टू कैश, यानी कि आपने पूरे दस हजार रुपए उसको क्या कर दिए? पे कर दिए। अब मैं थोड़ी सिचुएशन चेंज करूंगा और बड़े ध्यान से देखना। मान लेते हैं इस बार एक्स के कैपिटल अकाउंट के अंदर कुछ फिगर्स ऐसी लिखी हुई हैं, क्रेडिट साइड में दस हजार और बीस हजार लिखा हुआ है और डेबिट साइड में मान लो लिखा हुआ है थर्टी सिक्स थाउजेंड फॉर एग्जाम्पल। और इस बार जब आप टोटल करोगे और एक्स का बैलेंस निकालोगे तो बैलेंस कहां बचेगा? क्रेडिट साइड बचेगा। कितने रुपए? सिक्स थाउजेंड। तो इस बैलेंस को कौन सा बैलेंस बोलते हैं? डेबिट बैलेंस बोलते हैं। ये तो सबको पता ही है बात। तो अब देखो इस बार ध्यान से, डेबिट बैलेंस छह हजार का मतलब है कि हम एक्स से पैसा मांग रहे हैं, हम कह रहे हैं एक्स लाओ छह हजार दो, और एक्स के लोन का मतलब है कि एक्स हमसे कह रहा है कि लाओ मुझे दस हजार दो। मतलब ऐसा हो गया मैं आपसे छह मांग रहा हूं और आप मुझसे कितने मांग रहे हो? दस। यही बात समझ आ रही है? एक्स का लोन है तो एक्स मांग रहे हैं दस हजार और फर्म एक्स से कितने रुपए मांग रही है? छह हजार। तो क्या ऐसा करना चाहिए हमें कि मैं पहले आपको दस दूं फिर आप मुझे छह दो, या इससे बढ़िया हम नेट नेट कर लें? नेट नेट कर लें। तो अब ध्यान से, हम इस छह हजार बैलेंस को क्या करते हैं, लोन अकाउंट से एडजस्ट करवा देते हैं।
तो यहां मैं लिखता हूं एक्स लोन अकाउंट, यानी कि ये छह हजार रुपए एक्स लोन अकाउंट में डेबिट में एडजस्ट हो गए एक्स की कैपिटल अकाउंट के नाम के। और अब मैं सिर्फ एक्स को कितने रुपए पे करूंगा? चार हजार, बिल्कुल सही। तो मैं एक्स के लोन के खाते में टू कैश अकाउंट में सिर्फ लिखूंगा चार हजार। तो ये मैं गारंटी देता हूं कि सौ में से अट्ठानवे बच्चों को ये बातें नहीं पता होती हैं, पता भी होती हैं, भूल जाते हैं एग्जाम तक जाते जाते। आपको भी नहीं पता थी ना सर? नहीं पता थी, है ना? तो वो मुझे पता होती, लेकिन अब पता चल गई। तो जिस पार्टनर का लोन होता है उस पार्टनर के कैपिटल के बैलेंस के हिसाब से आपको उसकी पेमेंट करनी है कि अंधाधुंध पेमेंट मत करिए आना कि दस हजार है लोन तो दस हजार पेमेंट हो गई। अगर उसका डेबिट बैलेंस बच रहा होगा कैपिटल अकाउंट में तो पहले आपको उतने हिस्से तक का एडजस्टमेंट लोन से करना पड़ेगा और उसको सिर्फ बचे हुए पैसे ही आप दोगे। क्लियर हो गया पॉइंट? अब एक और चेंज करते हैं कॉम्बिनेशन। चलो मान लो अब एक्स के कैपिटल अकाउंट में डेबिट में कोई पोस्टिंग लिखी हुई थी पचास हजार रुपए की, फॉर एग्जांपल क्रेडिट में जो पोस्टिंग है वो तो लिखी हुई हुई थी। इस बार एक्स का बैलेंस क्या बचेगा? बीस हजार क्रेडिट में बच रहा है। तो क्या मैं अब बीस हजार पूरा लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर दूं? नहीं। अब देखो अब क्या होगा, अब लोन अकाउंट तो सिर्फ दस हजार रुपए तक ही सीमित है, तो मैं दस हजार रुपए तो लोन अकाउंट में ट्रांसफर कर दूंगा, तो लोन अकाउंट क्लोज हो गया। लेकिन अभी भी कैपिटल में कितना बैलेंस और बच रहा है? दस हजार और बच रहा है। तो उस दस हजार के लिए जो कैपिटल अकाउंट में अभी भी और बच रहा है, आप क्या लिखोगे? बाय कैश। तो इस बार आप एक्स से दस हजार मंगवाओगे, तो आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा। यानी कि नटशेल में कहानी यह है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों की अगर पार्टनर का लोन अकाउंट दे रखा है तो क्या आप उसको अंधाधुंध पे कर दोगे पूरे दस हजार, या पहले उसका कैपिटल बैलेंस चेक करके निकाल के देखोगे कि कितना देना है? पहले कैपिटल अकाउंट बना के बैलेंस निकाल के चेक करके देखोगे कि कितना देना है। हो सकता है आपको कुछ एडजस्टमेंट करनी पड़ जाए, और ये एडजस्टमेंट तभी करनी पड़ती है जब डेबिट बैलेंस आता है। क्रेडिट बैलेंस आता है एक्स का तो, तो नो टेंशन। क्लियर हो गया पूरा पॉइंट? इसके बाद स्पेशल पॉइंट नंबर पांच, स्पेशल पॉइंट नंबर पांच के अंदर है कि सर मान लो पार्टनर का लोन हमें एसेट साइड पे नजर आ रहा है तो, यानी कि हमने पार्टनर को लोन दे रखा है तो, तो इसका क्या होगा? तो बताओ बच्चों तो क्या होगा? हाँ, तो फिर हमें ज्यादा टेंशन नहीं है, तो हम जो अकाउंट बनाएंगे उस अकाउंट के अंदर एक्स के खाते में सीधा सीधा आप डेबिट साइड पे लिख देना दस हजार, बस, नो टेंशन एट ऑल। और इसको अकाउंट अकाउंट बनाने की भी जरूरत नहीं पड़ती, कोई इसमें कंपलसरी नहीं। तो अगर एसेट साइड में नजर आएगा तो इसको आप सीधा सीधा यहां पर ही ट्रांसफर कर दोगे। क्लियर हो गया ये वाला पॉइंट भी। इसके बाद है जी स्पेशल पॉइंट नंबर सिक्स, वो काफी बच्चों के लिए सिरदर्दी होता है, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस। अब रियलाइजेशन एक्सपेंसेस आपको वैसे तो बता दिया था कि इसका मीनिंग क्या होता है। रियलाइजेशन एक्सपेंस का मीनिंग क्या था कि आप अपना एसेट बेचने जाते हो, रियलाइज करने जाते हो, तो करने के टाइम पे कुछ खर्चे हो जाते हैं। तो अब इनको आपको याद करने के लिए मेनली दो तीन बातों का ध्यान रखना है। देखो बहुत ही सिंपल है। पहली बात तो ये कि इस कॉन्सेप्ट के अंदर ही थोड़ी सी अंग्रेजी का इस्तेमाल होता है, तो पहले अंग्रेजी शब्दों पर फोकस करते हैं। अंग्रेजी में दो शब्द होते हैं, एक होता है जैसे बॉर्न बाय। बॉर्न बाय का मतलब होता है कि भाई एक्चुअल बर्डन किसका, उसको बोलते हैं बॉर्न बाय। और एक वर्ड होता है पेड बाय। पेड बाय का मतलब है कि पे कौन कर रहा है, पैसे कौन दे रहा है, ठीक है। तो पेड बाय का मतलब तो है पैसे कौन दे रहा है। जैसे फीस है, वो पैसे कौन दे रहा है, आप देते हो, लेकिन उसका बर्डन कौन उठाता है, पेरेंट्स। आपने तो सिर्फ पापा से लाके दे दी ना, आपने तो खाली पे कर दिया एक तरह से, लेकिन एक्चुअल बर्डन किसका होता है, पेरेंट्स का। तो ये अंग्रेजी के दो शब्द हैं थोड़ा सा, बॉर्न बाय और पेड बाय। तो अब ये रियलाइजेशन एक्सपेंसेस जो होते हैं, बॉर्न बाय का मतलब ये होता है कि आपको डेबिट करना पड़ेगा कुछ ना कुछ एस्पेक्ट, क्योंकि जो भी बॉर्न करता है हम उस हिसाब से डेबिट करते हैं अपनी जर्नल एंट्री के अंदर, और जो भी पे कर रहा होता है उस हिसाब से बन जाता है हमारा क्रेडिट एस्पेक्ट। तो भाई किसी भी ट्रांजैक्शन में दो ही एस्पेक्ट होते हैं, एक डेबिट एस्पेक्ट एक क्रेडिट एस्पेक्ट, उसी से जर्नल एंट्री भी बन जाती है। तो अगर बॉर्न करती है फर्म, भाई दो ही दो ही किरदार है हमारी कहानी के अंदर, या तो फर्म होती है या पार्टनर होता है। अगर बॉर्न करती है फर्म तो इसका मतलब कि बर्डन किसका है, फर्म का है। फर्म कहती है खर्चा मेरा है, तो फर्म का खर्चा होने का मतलब है फर्म कहती है भाई ये तो मेरा नुकसान है, तो इसीलिए फर्म किस खाते को डेबिट करती है, रियलाइजेशन अकाउंट को डेबिट करती है।
लेकिन अगर पार्टनर कह देता है कि मैं ये बॉर्न करूँगा या बॉर्न बाय पार्टनर, मतलब पार्टनर मान रहा है ये खर्चा चलो मेरे जिम्मे, फर्म को कहता है ये पार्टनर कहता है ये खर्चा आप मेरे जिम्मे डाल दो, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं ले लेता हूँ, तो फिर हम उस केस में किसको डेबिट कर देते हैं? पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को डेबिट कर देते हैं। तो आपको ऐसे याद रखना है, सो सिंपल मेरे हिसाब से। तो, तो पहले बॉर्न वाला क्लियर हो गया, तो बॉर्न का मतलब है कि आपको डेबिट एस्पेक्ट में क्या लिखना है। अब इसके बाद क्रेडिट एस्पेक्ट, तो इसमें भी वही दो ही किरदार हो सकते हैं, यानी कि पे कौन कर रहा है। फर्म कह रही है मैं दूँगी पैसे, मैं दूँगी, मैं दूँगी। पार्टनर कह रहा है नहीं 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 मैं दूँगा, मैं दूँगा। तो पैसे कौन दे रहा है, इसका मतलब हो गया पेड बाय, तो इससे बन जाएगा हमारा क्रेडिट एस्पेक्ट। तो अगर फर्म दे रही है तो, तो भाई फर्म का कैश कम हो गया, तो हम क्रेडिट कर देंगे कैश अकाउंट को। और मान लो पार्टनर ने दे दिए, तो फिर पार्टनर कहेगा भाई अब मैं फर्म से बाद में लूँगा, ये तो मैंने दे अभी रहा हूँ, लेकिन मेरा बोझ थोड़ी ना था, मैं तो बस दे रहा हूँ, मैं बाद में आपसे क्लेम करूँगा। तो फर्म की लायबिलिटी पार्टनर के प्रति बढ़ जाती है एक तरह से। तो यानी कि अगर पार्टनर पे कर रहा है तो हम क्रेडिट किसको कर देते हैं? पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को। तो अब आप इससे अलग-अलग कॉम्बिनेशंस बना सकते हो, कुल मिलाकर इससे चार कॉम्बिनेशन बन सकते हैं ना भाई, दो और दो तो टू इंटू टू फोर हो गया, तो टोटल परम्यूटेशंस कितने बन जाएँगे इसमें? चार। तो ओरली डिस्कस कर लेते हैं। तो बॉर्न बाय फर्म और पेड बाय फर्म की एंट्री बोलो।
Realization account debit to cash.
Very good, realisation account debit to cash. Borne by firm और पेड बाय पार्टनर की एंट्री बोलो।
Realization account debit to partner capital.
Realisation account debit to partner capital, clear हो रहा है। बॉर्न बाय पार्टनर और पेड बाय फर्म की एंट्री बोलो।
Partners capital account debit to cash.
Partner capital account debit to cash. Borne by partner और पेड बाय पार्टनर की एंट्री बोलो। नो एंट्री। लेकिन हाँ, मान लो ये लिखा हो कि borne by X partner and paid by Y partner, तो रटने रट्टू तोते बच्चे तब भी नो एंट्री लिखकर आते हैं, तो क्या एंट्री होगी?
X capital account debit.
X capital account debit to Y capital. ठीक है, तो आप इस चार्ट का फर्रा बना के ले जाना, तो आपकी कोई भी रियलाइजेशन की एंट्री गलत पहले नहीं होगी। अब इसके अंदर वो एक पॉइंट एडिशनल कभी कभार ऐड कर देता है, हालाँकि इसकी सब डिटेलिंग हम सवाल में भी वैसे बाद में सीखेंगे। कई बार फर्म ये कहती है किसी एक पर्टिकुलर पार्टनर को कि भाई आप सारी रियलाइजेशन की जिम्मेदारी ले रहे हो, हम आपको इसके बदले में क्या देंगे, कुछ फिक्स्ड रेम्यूनरेशन या फिक्स्ड कमीशन देते हैं, ये हम आपको अपनी तरफ से देंगे। तो मतलब ऊपर का कॉम्बिनेशन जो है वो तो होगा ही होगा, उसका इससे कोई नाता नहीं है। लेकिन फर्म कई बार पार्टनर को खुशी-खुशी में कहती है कि भाई देखो आप सारी जिम्मेदारी ले रहे हो रियलाइजेशन की, तो हम आपको इसके बदले में कुछ कमीशन देना चाहते हैं। तो ये सवाल में गिवन होगा तभी लेंगे हम, सवाल में गिवन नहीं होगा तो हम छोड़ देंगे। तो अब इसको भी समझ लो।
फर्म कह रही है कि मैं कमीशन दूंगी, तो फर्म के लिए नुकसान, फर्म के लिए खर्चा, तो वो किसको डेबिट कर देगी? रियलाइजेशन अकाउंट को। और क्योंकि वो पार्टनर को प्रॉमिस कर रही है कि मैं तुम्हें पैसे दूंगी, मैं तुम्हें पैसे दूंगी, तुम अच्छे से काम कर लो, मैं तुम्हें कमीशन दूंगी, तो फर्म की लायबिलिटी पार्टनर के प्रति और बढ़ गई, तो इसीलिए वो पार्टनर के कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर देती है। तो अगर माय बाय चांस कोई भी फर्म किसी पार्टनर को कमीशन देने की बात कहती है तो उस केस में आपको ये एक एडिशनल एंट्री और करनी पड़ जाएगी अगर क्वेश्चन में दिया होता है तो। बाकी इसमें बहुत सारी लैंग्वेजेस वैरायटी हो सकती है जो हम सवालों में डिस्कस करेंगे, लेकिन मोटा कॉन्सेप्ट इसका यही होता है जो आप ध्यान रखना। तो ये था आपका मेन पॉइंट नंबर सिक्स स्पेशल। तो क्लियर हो गया बॉर्न बाय और पेड बाय। और इसके बाद है लास्ट पॉइंट नंबर सेवन, और इसी से कुछ छुटमुट बातें भी। कभी-कभी बैलेंस शीट के अंदर आपको एग्जिस्टिंग गुडविल दे रखी होती है, तो फिर हम क्या करेंगे?
Realization account debit to
हाँ, तो इसमें कई बच्चे अपने पुराने पार्टनरशिप के चैप्टर के कॉन्सेप्ट लगा देते हैं, यानी वो सोचते हैं कि भाई चलो गुडविल को पार्टनर्स के बीच में राइट ऑफ कर देते हैं, पर ऐसा नहीं होता, क्योंकि गुडविल भी बिक जाती है। कोई बिजनेस अब बंद होता है जब, तो उस बिजनेस की भी गुडविलें बिकती हैं बाजार में, तो इसीलिए गुडविल को भी आप ध्यान रखना, इस चैप्टर के अंदर हम रियलाइजेशन अकाउंट में ही ट्रांसफर करेंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में नहीं करेंगे। तो ये इसका छोटा सा ट्रीटमेंट याद रखना है। तो क्लियर हो गया पॉइंट। अब दो स्पेशल बातें हैं बस, वो कोई स्पेशल पॉइंट नहीं है, यहीं पे ऐसे ही डिस्कस कर लेता हूं, मुझे पता है आपको पता है। अगर किसी एसेट को लेकर क्वेश्चन साइलेंट है तो आप क्या मानोगे कि वो कितने रुपए में बिका होगा? जीरो। वेरी गुड। तो अगर किसी एसेट के बारे में क्वेश्चन में कुछ नहीं दिया तो आप ये मान लेते हो कि वो इसका मतलब बिका ही नहीं, वो या बिका तो जीरो रुपए का बिका। और अगर क्वेश्चन साइलेंट है किसी करंट लायबिलिटी को लेकर, तो आप क्या मानोगे कि आपने उसको क्या पे करा?
पे करें।
पे करेंगे बुक वैल्यू, तो उसको निल नहीं मानना। तो अगर किसी करंट लायबिलिटी को लेकर सवाल में कुछ नहीं बोला, मान लो क्रेडिटर्स दे रखे हैं बैलेंस शीट में बस, और कहीं सवाल में कुछ नहीं बोला, तो आपको उन क्रेडिटर्स को अपने आप पे करना पड़ेगा और वो भी उनकी बुक वैल्यू पे करनी पड़ेगी। तो ये कुछ छुटमुट स्पेशल पॉइंट से। तो ये था बच्चों जी कंप्लीट कॉन्सेप्ट, जिसमें जर्नल, लेजर, थ्योरी, सारे स्पेशल पॉइंट्स सब कुछ कवर हो गया। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। ठीक है, बाकी फिर नेक्स्ट क्लास में हम इसके करेंगे क्वेश्चंस।